सो गाइस, अगर आप लोग ओप्पो के ऐसे डिवाइस यूज़ कर रहे हैं जिसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलता है और उसमें अगर आपको कीप्स स्टॉपिंग का एरर देखने को मिलता है तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सिंपल आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना होगा और सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन के अबाउट डिवाइस पे क्लिक करें और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है, ठीक है। सेकंड, आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लोडिंग लेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सो सिस्टम पे क्लिक करेंगे, सर्च बार पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लिख देना है। अगर आपके फ़ोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर होगा तो डेफिनेटली ऑलवेज ऑन डिस्प्ले करके आ जाएगा, आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। आ, सिंपल आपको उसके आ, उस पर क्लिक करना होगा, then उसके आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और सिंपल आपको उसका डाटा क्लीन कर देना है, ठीक है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, then definitely आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, Jai Mata Di.